बागली विधायक पहाड़सिंह कन्नोजे के प्रयास से बागली विधानसभा क्षेत्र की ग्राम पंचायत मोखाप्पिल्या और सामगी क्षेत्र के किसानों को और आम जनता को बड़ी सौगात मिली है।
इस क्षेत्र से निकली काली सिंध नदी पर 2 स्टॉप डैम बनाने की मांग लंबे समय से क्षेत्र की जनता ने करी थी, जिसे विधायक द्वारा पूरा किया गया। नवनिर्मित स्टॉप डैमों का विधायक पहाड़सिंह कन्नौजे एवं विधायक प्रतिनिधि कमल यादव एवं स्थानीय कार्यकर्ताओं की उपस्थिति में शुक्रवार के दिन दोनों स्टॉप डैमों का लोकार्पण किया गया। मोखाप्पिल्या की काली सिंध नदी पर 2 करोड़ 75 लाख की लागत से बने बैराज डैम एवं सामगी में 2 करोड़ 50 लाख की लागत से बनने मेलघाट डैम का भी विधायक कन्नौजे द्वारा लोकार्पण किया गया। इस दौरान परपड़ी में 48 करोड़ की लागत से बनने वाले डैम निर्माण के लिए भूमि पूजन विधायक पहाड़सिंह कन्नौजे द्वारा किया गया। बागली से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
ये मोखाप्पिल्या का स्टॉप डैम काफ़ी समय से मांग चल रही थी और इसमें हमारे आदरणीय तुलसी सिलावट जी के द्वारा ये करीब 2.75 करोड़ की योजना थी, जिसका बन के कंप्लीट हो गया है और आज उसका लोकार्पण हम लोगों ने किया है। इसी गांव पे स्थान पे जहां पे डैम बना उसी जगह मैं बैठा हूं। साथ ही अभी हम एक मेलघाट डैम जो सावंगी पंचायत में आता है, इकलेरा गांव और ऐसे 10-15 गांव के लोगों को उसका भी लाभ मिलेगा और वाटर लेवल बढ़ेगा। वो भी करीब 2.75 करोड़ की योजना है और हमारे गांव के लोगों को इसकी भी कई दिनों से ज़रूरत थी, जो आज पूरी हुई है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।